नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Samsung Galaxy M52 5G vs OnePlus 9 RT का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Galaxy M52 5G में 6.46 इंच जबकि 9 RT में 6.39 इंच की लेंथ मिलती है, जो कि Galaxy M52 5G से कम है। विड्थ की बात करें तो Galaxy M52 5G में 3.01 इंच जबकि 9 RT में 2.94 इंच की विड्थ मिलती है, जो कि Galaxy M52 5G से कम है। बात करें थिकनेस की तो Galaxy M52 5G में 0.29 इंच जबकि 9 RT में 0.32 इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि Galaxy M52 5G से ज़्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो Galaxy M52 5G में 173 ग्राम्स जबकि 9 RT में 198.5 grams का वेट देखने को मिलता है, जो कि Galaxy M52 5G से ज़्यादा है।
Any ideas?
तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Galaxy M52 5G में सुपर AMOLED जबकि 9 RT में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो Galaxy M52 5G में 6.7 इंचेस जबकि 9 RT में 6.62 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही 1080 by 2400 मिलता है। Screen to body ratio Galaxy M52 5G में 86.39% जबकि 9 RT में 87.44% मिलता है। बात करें PPI density की तो Galaxy M52 5G में 393 पिक्सेल प्रति इंच जबकि 9 RT में 398 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Galaxy M52 5G में 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। और 9 RT की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है।
बात करें वीडियो कैमरा की तो Galaxy M52 5G में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और 9 RT की बात करें तो उसमें 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Galaxy M52 5G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 3 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और 9 RT में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 5 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं।
Any ideas?
हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो Galaxy M52 5G में Adreno 642L जबकि 9 RT में Adreno 660 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Galaxy M52 5G में Qualcomm Snapdragon 778G और 9 RT में Qualcomm Snapdragon 888 मिलता है। बात करें रैम की तो Galaxy M52 5G में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 6 GB 8 GB की रैम मिलती है, जबकि 9 RT में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 8 GB 12 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो Galaxy M52 5G में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB 128 GB की स्टोरेज मिलती है, जबकि 9 RT में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB 256 GB storage मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Galaxy M52 5G में अप टू 1 TB जबकि 9 RT में नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V11 देखने को मिलती है। बैटरी Galaxy M52 5G में 5000 mAh जबकि 9 RT में 4500 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Galaxy M52 5G में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 25,999 rupees, 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 26,999 rupees में मिल जाता है।
Any ideas?
वही अगर बात करें 9 RT की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 42,999 rupees, 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 46,999 रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो दोनों फ़ोन में 8 फ़ायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है।
फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Galaxy M52 5G आगे है। मेन कैमरा में Galaxy M52 5G आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में 9 RT आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy S20 FE है, दूसरा OnePlus 9 है, तीसरा Samsung Galaxy S20 FE 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Oppo Reno 6 5G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।